The master Prakash classes आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता है। आप लोग हमारे साथ जुड़कर रोज़ाना लेखपाल से संबंधित ग्राम समाज एवं विकास के 25 प्रश्नों को सॉल्व कर रहे हैं। उसी प्रैक्टिस सेट की श्रृंखला में अगला प्रैक्टिस सेट लेकर जो है हम लोग आए हैं। तो चलिए देखते हैं इस 25 प्रश्न में आप लोग के कितने प्रश्न सही हो रहे हैं और कमेंट करके आप लोग अंत में बताएंगे कि आपके कितने प्रश्न सही हुए हैं और बीच बीच में जो है सारे प्रश्नों के उत्तर भी देते रहेंगे कमेंट बॉक्स में, जिससे कि आप लोग का जो है मनोबल बढ़ता रहे। तो चलिए देर न करते हुए पहला प्रश्न देखते हैं। तो पहले प्रश्न में जीवमंडल बायोस्फीयर धरती का वह भाग है जिसमें क्या निवास करते हैं, ये बताना है। पहला ऑप्शन है जीव, दूसरा निर्जीव और तीसरे में उपयुक्त दोनों या इनमें से कोई नहीं, ये बताना है। तो इसका कौन सा ऑप्शन सही होगा कमेंट करके आप लोग उत्तर अपना दीजिए, अपनी राय भी दीजिए। तो इसका ऑप्शन जो सही होगा वो उसमें सभी जीव जो है निवास करते हैं। ठीक है, तो जीवमंडल में सभी जीव निवास करते हैं। ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका सही हो जाएगा। इसी के साथ अगला प्रश्न है, गंगा कल्याण योजना तथा 10 लाख कुओं की योजना अब अलग से नहीं चल रही है, बल्कि उन्हें अप्रैल 1999 से मिला दिया गया है। तो वो योजना जो है कौन सी है, कौन सी योजना में उसे मिलाया गया है, ये बताना है। तो 77 में जो सही होता है वो आपका पहला ही सही हो जाएगा। स्वर्ण जयंती ग्राम स्वरोजगार योजना में इसको शामिल कर दिया गया है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका राइट आंसर हो जाएगा। आप लोग को कंफ्यूज नहीं होना है। अगले प्रश्न की तरफ पढ़ेंगे। मिड डे मील स्कीम यानी कि जो कक्षा 1 से 5 तक के स्कूली बच्चों को के लिए 15 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे को जो शुरू किया गया था भोजन प्रक्रिया, उसके बाद में इसे कब से भारत सरकार ने यह निर्णय लिया कि इसे कक्षा 6 से 8 तक यानी कि उच्च प्राइमरी स्तर के लिए भी बढ़ा दिया गया है, वो कौन सा सन था ये बताना है। तो सबसे पहले जो प्राइमरी स्तर तक चालू हुआ था वो 15 अगस्त उन्नीस सौ पंचानवे से शुरू हुआ था और 6 से 8 तक जब उसमें ऐड किया गया या बढ़ाया गया तो वो कौन सा सन था, तारीख थी, ये बताना है। तो 78 में वो ऑप्शन नंबर फर्स्ट 13 सितंबर 2007 से इसको शामिल किया गया है। यह फर्स्ट ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट की तरफ बढ़ेंगे और अगले में पूछा गया है कि राष्ट्रीय विकास परिषद एनडीसी नेशनल डेवलपमेंट काउंसिल योजना प्रक्रिया से जुड़े एक निकाय हेतु की स्थापना केंद्र सरकार द्वारा कब की गई थी, ये बताना है। बहुत अच्छा प्रश्न है। तो इसकी स्थापना एनडीसी की स्थापना जो है वो आपका उन्नीस सौ बावन में ही किया गया था। ऑप्शन नंबर इसका फर्स्ट सही हो जाएगा। नेक्स्ट है उत्तर प्रदेश का कौन सा उद्योग हस्तकला उद्योग संवर्ग में आता है? तो ये आगरा का मकबर, मार्बल उद्योग या मिर्जापुर भदोही का कालीन उद्योग या जरदोही और ऊपर के सारे उपयुक्त सभी। तो इसका कौन सा सही होता है? तो इसका ऑप्शन नंबर जो है डी सही हो जाएगा, उपयुक्त सभी जो है सही हैं। ठीक है, ये सारे जो है हस्तकला उद्योग के संवर्ग में आते हैं। ऑप्शन डी सही होने के साथ अगला प्रश्न है, ग्रामीण कृषि आर्थिक तंत्र जो भूमि आधारित है में कौन धातु यानी मेटल का प्रयोग होता है? तांबा, चांदी, सोना एवं लोहा। तांबा, चांदी, सोना एवं लोहा सभी या इनमें से कोई नहीं। तो इसका ऑप्शन नंबर सी सही होने के साथ साथ बढ़ेंगे अगले प्रश्न में, जिसमें तांबा, चांदी, सोना तथा लोहा सभी आ जाते हैं। तो अगले प्रश्न में पूछा जा रहा है कि जो है उत्तर प्रदेश के कतिपय क्षेत्रों में भूमिहीन श्रमिकों को उन्हीं परिवारों के खेतों पर श्रम करना पड़ता है जहां उनके माता-पिता करते थे। यह प्रथा क्यों जारी है? ठीक, तो आप लोग समझ गए होंगे इसका मतलब क्या है कि जो माता-पिता जिसके यहाँ काम करते थे उन्हीं के बच्चे भी उन्हीं के यहाँ काम करते हैं। तो ये प्रथा जो है ये किस लिए जारी है, क्यों जारी है, ये बताना है। तो इसमें ये जो जारी होने का इसका कारण है कि यह प्रथा जजमानी प्रथा के अधीन आती है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका सही हो जाएगा। ठीक, जजमानी कहते हैं कि हमारी जजमानी है वहाँ पे, सभी लोग जान गए होंगे। ऑप्शन फर्स्ट सही होने के साथ अगले प्रश्न पे चलते हैं। तो इसमें गाँव में मृत पशुओं द्वारा प्रदूषण होता है, अतः इसकी रोकथाम हेतु क्या करना चाहिए? तो इसकी रोकथाम के लिए क्या करना चाहिए, ऑप्शन आपके स्क्रीन पे है, कमेंट करके बताइए क्या करना चाहिए। तो इसकी रोकथाम के लिए चमड़ा उतारकर मृत पशुओं को गड्ढे में दबाना चाहिए, ये भी सही है। चमड़ा उतारकर पशुओं को गांव में काफ़ी दूर निश्चित स्थान पर डाल देना चाहिए, ये भी सही है। या प्राकृतिक सफाई कर्मी गिद्ध जैसे कि गिद्ध, चील, कौवे, गीदड़ के द्वारा स्वतः ही इसको ख़त्म कर दिया जाता है, ये भी सही है। तो उपयुक्त सारे ऑप्शन सही हो जाएंगे, ऑप्शन नंबर डी सही होगा इसका। नेक्स्ट की तरफ बढ़ेंगे, पर्यावरण क्या कहलाता है? तो पर्यावरण जो है हमारा वो आपका कहलाता है कि हमारे चारों ओर का परिवेश जिसमें हम अथवा अन्य जीव सभी रहते हैं वो पर्यावरण कहलाता है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट ही सही हो जाएगा इसका। और बाकी जहाँ पे केवल लगा होता है ये केवल हमेशा गलत होता है, नेगेटिव वर्ड होते हैं, आप लोग को मालूम ही है। तो चलिए पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारत का राष्ट्रीय पशु कौन सा है? बहुत अच्छा प्रश्न है, सभी लोग को मालूम होगा। तो भारत का राष्ट्रीय पशु सभी लोग जानते हैं बाघ है। ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर हो जाएगा, टाइगर इसको इंग्लिश में कहते हैं। नेक्स्ट, उत्तर प्रदेश में अनुसूचित जातियों के लिए स्पेशल कंपोनेंट प्लान के अंतर्गत अंश क्रय हेतु ब्याज रहित ब्याज, क्रय रहित ब्याज रहित ऋण एवं अनुदान का प्रावधान कितने प्रतिशत अनुसूचित जाति एवं जनजातियों के लोगों हेतु किया गया है? चलिए बताइए फटाफट आप लोग, ऑप्शन स्क्रीन पे दिख रहा है। तो 86 में जो सही होता है वो फर्स्ट ही सही हो जाएगा, क्योंकि इसमें निर्बल वर्ग 30% में आने वाले लगभग 50% अनुसूचित एवं जनजातियों के अनुसूचित एवं अनुसूचित जनजातियों के लोग हेतु ये जो है लागू किया गया है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका सही हो जाएगा। इसी के साथ अगले प्रश्न को देखेंगे। एनीमिया रोग से तीन वर्ष तक की उम्र के लगभग कितने प्रतिशत बच्चे प्रभावित होते हैं? तो तीन वर्ष के की उम्र तक जो है एनीमिया से प्रभावित होने वाले बच्चे जो होते हैं वो आपका लगभग forty four seventy four percent बच्चे इसमें आते हैं। ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है उसी प्रश्न के अनुसार एनीमिया रोग से किशोरावस्था यानी लड़कियों जो हैं कि कितना प्रतिशत प्रभावित होती हैं? तो इसमें जो लड़कियां प्रभावित होती हैं वो भी लगभग नब्बे से अधिक, नब्बे प्रतिशत से अधिक लड़कियां प्रभावित हो जाती हैं। ठीक है, एनीमिया तो आप लोग जानते होंगे, इसमें जो है खून की जो है कमी हो जाती है। ठीक, नेक्स्ट पे चलेंगे। उत्तर प्रदेश की आ, समस्त आबादी में कितने प्रतिशत लोग निर्बल वर्ग में आते हैं, ये बताना है। तो निर्बल वर्ग में आने वालों लोगों की संख्या जो उत्तर प्रदेश में है लगभग तीस प्रतिशत के बराबर है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, देश में वर्ष 2011-12 में प्रति व्यक्ति प्रतिदिन फलों का उपभोग कितने ग्राम रहा? तो एक दिन में 2011-12 के अनुसार जो फलों का मतलब क्या कहते हैं उपभोग था वो लगभग 160 ग्राम के बराबर रहा। ऑप्शन नंबर इसका फर्स्ट सही हो जाएगा। नहीं, एक सौ एक सौ साठ नहीं सही है, एक सौ बहत्तर जो है सही होगा, इसमें एक सौ बहत्तर ग्राम रहा। ऑप्शन बी सही होगा इसका। नेक्स्ट है, वर्ष 2013-14 के दौरान आलू उत्पादन में देश के उत्तर प्रदेश का स्थान क्या रहा, ये बताना है। तो 91 में ऑप्शन जो सही होगा वो बी ऑप्शन आपका सही होगा। इसमें द्वितीय स्थान जो है उत्तर प्रदेश का हमारे था। ठीक, नेक्स्ट पे चलेंगे। बीपीएल के लिए खाद्यान्नों का निर्मम मूल्य आर्थिक लागत का कितने प्रतिशत निर्धारित किया गया है? तो इसमें ऑप्शन नंबर बी सही होने के साथ यानी कि 50 प्रतिशत इसकी लागत मूल्य निर्धारित किया गया है। बी ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट पे चलेंगे। उत्तर प्रदेश में सहकारी समिति संस्थानों द्वारा सहकारी निवेश कृषि निवेश आपूर्ति एवं विपणन योजना में खेती से जुड़े किसानों को दिया जाता है, क्या दिया जाता है? तो उसमें प्रमाणित बीज भी दिया जाता है, रासायनिक उर्वरक भी दिया जाता है और अल्पकालीन ऋण भी दिया जाता है। तो प्रयुक्त सारे सही हो जाएंगे इसका। इसी के साथ अगले प्रश्न को देखेंगे। उत्तर प्रदेश में उर्वरक आपूर्ति हेतु अनुदान किस प्रकार के उर्वरकों पर दिया जाता है, ये बताना है। तो इसमें जो उर्वरक दिया जाता है तो वो जो है हमारा पोटेशियम एवं फास्फेट दोनों प्रकार के उर्वरकों पर दिया जाता है। ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। नेक्स्ट को देखेंगे तो वर्तमान में भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद आईसीएआर नई दिल्ली के महानिदेशक यानी डीजी जो है वो कौन है, ये बताना है। तो ये पुराना पेपर है, इसके अनुसार जो ऑप्शन में लिखा गया है वो आपका जो है ये क्या कहते हैं डॉक्टर एस अयप्पन जी इसके जो है महानिदेशक हैं। और 2021 में इसके जो महानिदेशक हैं वो कौन हैं, आप लोग कमेंट करके जो है बताएंगे उत्तर को। ठीक, 2021 इसका सी ऑप्शन सही है। और इसमें जो है 2021 में जो है कौन इसके महानिदेशक हैं, कमेंट करके आप लोग कमेंट बॉक्स में बताएंगे। चलिए अगले प्रश्न पे देखते हैं। अगले प्रश्न में ग्रामीण क्षेत्र के अनुसूचित जनजाति के पास कृषि भूमि बहुत कम है, जो है उसकी सुरक्षा हेतु क्या उपाय किया गया है ये बताना है। तो इसमें जो उपाय किया गया है वो गैर अनुसूचित को हस्तांतरण जिलाधिकारी की आज्ञा से ही होगा। बहुत अच्छा प्रश्न है। ठीक, ये जो है इनके जो है लिए ये व्यवस्था किया गया है। ऑप्शन डी सही होने के साथ अगला प्रश्न है, ग्रामीण क्षेत्रों में लगभग 50% बच्चे पाँचवीं कक्षा पास करने से पहले ही स्कूल छोड़ देते हैं, जिसका मुख्य कारण है, जिसका मुख्य कारण क्या है? तो इसका मुख्य कारण जो हो वो है स्कूलों की खराब स्थिति के कारण, ये भी सही है, और गरीबी के कारण, ये भी सही है, और द्वारा मन में ना मन से ना पढ़ाना, ये भी सही है। तो उपयुक्त सभी ऑप्शन सही हो जाएगा, डी ऑप्शन सही होगा। नेक्स्ट है, उसके बाद नेक्स्ट जो है डी ओ आर जो है आई सी आर के अधीनस्थ भारत सरकार के मुख्यालय यानी हेडक्वार्टर जो है कहाँ है ये बताना है। तो इसका हेडक्वार्टर जो है वो आपका हैदराबाद आंध्र प्रदेश में स्थित है। ऑप्शन नंबर फर्स्ट इसका सही हो जाएगा। नेक्स्ट है, इसको थोड़ा छोटा करते हैं। भारत में योजना आयोग प्लानिंग कमीशन का गठन किस वर्ष किया गया था, जिसमें ये चार कार्य योजना निर्माण संसाधन की व्यवस्था योजना कार्यान्वयन एवं योजना समीक्षा तय किए गए हैं। तो इसका ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। और इसकी जो है योजना जो है आयोग का निर्माण जो है 1950 में ही किया गया था। ऑप्शन नंबर बी सही हो जाएगा। नेक्स्ट को देखेंगे, और इस योजना आयोग का नाम या अध्यक्ष जो होता है वो जो है हमारे प्रधानमंत्री हैं। तो इस समय इसके अध्यक्ष कौन हैं? हमारे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं, याद रखिएगा आप लोग। चलिए अगले प्रश्न पे चलते हैं। तो अगला प्रश्न है, गांव की तरफ एक कदम बढ़ाने की नीति यानी पॉलिसी के उद्देश्य से एक नई स्कीम भारत निर्माण योजना कब शुरू किया गया ये बताना है। तो इसको जब शुरुआत किया गया था 16 सितंबर 2005 में इसकी शुरुआत हुई थी। ऑप्शन नंबर फर्स्ट सही हो जाएगा इसका। ठीक है, और हम लोग आज 25 प्रश्नों को कंप्लीट कर चुके हैं। आप लोग बताएंगे कि इस 25 प्रश्नों में जो है ग्राम समाज एवं विकास में आपके कितने प्रश्न सही हो रहे हैं। 25 प्रश्नों में कमेंट करके आप लोग अवश्य ही बताएंगे। तो चलिए मिलते हैं अगले प्रैक्टिस के साथ, तब तक के लिए आप लोग ऐसे ही हमारे साथ बने रहें और अपने दोस्तों को भी जो है शेयर करें, जिससे कि उनको भी प्रैक्टिस सेट का लाभ मिल सके। मिलते हैं अगले वीडियो में। बहुत बहुत धन्यवाद देखने के लिए।